टीवी वन इंडिया न्यूज की खबर का असर जी हम बात करें रैबरेली के जनपत सलोन की जहां पर निर्मला देवी पत्निगोरी संकर निवासी पूरे लोहारन का पुर्वा भवानी पूर नौपांच दोजार उन्निस को इनके खाते से आदारकार्ट संसोधन के नाम पर ख खाते से चोरों ने 14,000 रुपए निकाल लिये थे जब इस घटना की खबर टीवी वन इंडिया न्यूज के रिपोर्टर को लगी तो रिपोर्टर ने तुरन निर्मला देवी का बयान लिया था और निर्मला देवी की निव चैनल में चलवाय था निव चलने की एक महिने म निर्मला देवी के खाते में उनका पैसा 14,000 रुपए वापस आगया जिन लोगों के खाते से पैसा निकाला गया था और लोगों को 4,000 रुपए का जुर्माना भी देना पड़ा निर्मला देवी के खाते में टोटल 18,000 रुपए वापस आए निर्मला देवी से बात करने वो वापस करने की बात की तो इन मैनेजर ने कहा आपका पैसा वापस मिल जाएगा निर्मला देवी ने बताया कि मैनेजर सहाव वा टिवी वण इंडिया निउस के खबर प्रकासन की वज़े से आज हमारा पैसा वापस मिल गया में दिखाए दिया ख़बर का असर यह हमाई साथ खड़ी है निर्मला देवी इनके खाते से एक महीने पहले कटा हुआ था 14,000 रुपए जो कि आप एक महीने बाद इनके खाते में फुना वापिस आप ख़बर के असर की वेज़े से आप पताई निर्मला जी कैसे हुआ बैंक मनेजर ने आपका पूरा सपोर्ट किया बैंक मनेजर के फुल सपोर्ट किवए से इनका जो खाते से पैसा कटा था 14,000 रुपए वो वापिस आपिया प्लस उसमें 4,000 रुपए की बढ़ोतरी उनकी पेनार्टी जिन लोगों ने इनके खाते से पैसा निकाला था उनका 4 14,000 रुपए उन लोगों से पनार्टी को रूप में इनको दिलाया किया मतलब इनके खाते से 14,000 रुपए कटे थे और 14,000 रुपए प्लस होके इनको 18,000 रुपए पिले है एक महीने के बाद इनका इनकी खाते में पैसा आया है और इसके फीछ से मनेजर बढ़ोगा उतरप एक महीना पूरा होने के दूसरे दिन ही इनकी खाते में इनका पैसा आ दिया है इनके कहने का मतलब यह है कि मैनेजर सर की पूरी सपोर्ट के वेसे इनका पैसा वापिस मिला है नहीं तो मेरा पैसा साइध ना मिलता TV1 इंडिया न्यूज के लिए आसेस कुमार की रिपोर्ट सलोन राइबरेली